हेलो सर्थियों नमस्कार आज मैं करेंट अफेर्स माह जुलाई 2018 जो की पीवी ग्रूप और एक्जाम के लिए विशेश तोर पर बनाया गया है इसकी सीरीज फर्स्ट है तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है कि लाइक शेयर और कमेंट करना न भूलें तो चलिए आईए स्ट आज का हमारा पहला किश्यन है हाल ही में किस राज में अनपूरा दूद योजना सुरू की गई है इस योजना के तहत राज के बिद्यालेवो मदरसों स्पिसल ट्रेनिंग सेंटर्स में अध्यांडत कक्षा एक से आर्ट के बिद्यार्तियों को एक सफटा में उच्च गुडवर्ता के ताज़ा गर्म दूद दूद कराया जाएगा कक्छा एक से पांच तक बच्चों के एक सो पचास मिली लीटर तथा छे से अर्थ तक विद्यार्थियों को दो सो मिली लीटर दूद दिया जाएगा हाली ही में किस देश के प्रधान मंति चुनाव लड़ने की अनुमत प्रधान की गई है तो तो इसका उत्तर है पाकिस्तान के पूर प्रधान मंतिर साहिद खाकान अभासी को चुनाव लड़ने की अनुमत प्रधान की गई है इससे पहले इसलामाबाद हाई कोट के चुनाव नयाधी करण अबासी के चुनाव लड़ने पर अजीवान प्रतिवंद लगा दिया गया था जो की अब इन्हें अन्मत मिल चुकी है अबासी इस फैंसले से लाहोर हाई को चुनावती दी थी चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने अगले कुशन की ओर हमारा आज का अगला कुशन है हाल ही में किस भारत बंसी को USA DMO केटरिक पार्टी की नेशनल कमेटी के CEO के रूप में निक्त किया गया है इसका उत्तर है भारत बंसी सीमा नंदा को USA में डिमोकेटरिक पार्टी की नेशनल कमेटी के CEO के रूप में निक्त किया गया है अगले कुशन की ओर बढ़ने से पहले हमारी आपस रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को लाइक करें और ज्यादा ज्यादा फेस्बुक बार्ट सब ग्रूप पर सेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग लावान बित हो सके तो चलिए दोस्तों इस यासा और किसाथ आगे बढ़ते हैं अगले कुशन की दा इस्पिरिट टू सर्व पुस्तक के लेखक काउन है दा इस्पिरिट टू सर्व पुस्तक के लेखक जे डबलू मेरियट जूनियर है इस पुस्तक में बताया गया है कि मेहनत देड़ता और अपने कर्म पर ध्यान ही सफलता दिलाती है तो हम आसा करते हैं आप लोग भी मेहनत देड़ता और अपने कर्म पर सफलता दिलाती है यह तो बहुत ही अच्छी वात है आप लोग भी द्यान देंगे और चलिए अब बढ़ते हैं अगले किश्यन की ओर देखते हैं हमारा अगले किश्यन क्या है इसका उत्तर है दोस्तों बेद बिग्यान आलोग पुस्तक के लेखक कौन है इसका उत्तर है दोस्तों बेद बिग्यान आलोग पुस्तक के लेखक अगनिबत नेश्टिक हैं इस पुस्तक में बेदों और गद्दिक लिखित कविताओं का बर्णन किया गया है बेद तो हमारे किताब किस देश ने जीता जिसका उत्तर है भारत कवरड़ी मास्टर का किताब भारत ने जीता है भारत ने कवरड़ी मास्टर के किताब पाइनल बुकाबले में इरान को 44-26 से हरा कर किताब जीता है तो ये ध्यान रखिएगा और ये भी ध्यान रखिएगा कि पाइनल में भारत ने किसको हरा थो तो यहां पर इरान होगा और कितने से हरा था 44-26 से ये ध्यान रखिएगा जरूर इंपोर्टेंट है एक जाम में आ सकता है तो चलिए फिर अगले क् क्यूशन है हाल ही में मलेशियन ओपन बैडमेंटन टूनामेंट का किताब किस खिलाडी ने जीता तो इसका उत्तर है मलेशियन ओपन बैडमेंटन टूनामेंट का किताब मलेशियन खिलाडी ली चिंग वेई ने जीता है बेई ने मलेशियन ओपन बड़मिंटन टूनामेंट के फाइनल मुकाबले में जापान के केंटो मौमेटा को 21, 17, 23, 21, 23, 21 से हरा कर यह किताब जीता है बेई ने बारमी बार मलेशियन ओपन बड़मिंटन टूनामेंट का किताब जीता है तो यह ध्यान रखिएगा बारमी बात और अब हम चलते हैं अगले किश्चन की और देखते हैं हमारा अगले किश्चन क्या है दोस्तों हमारा अगले किश्चन है हाल ही में असर पंद्रे उत्से कहां मनाया जा रहा है जिसका उत्तर है असर पंद्रे उत्साव नेपाल में मना मनसून अब द्हान के भीजाई की रुप मनना जाता है तो ये ध paranoid तो ये रखीए गाट जिसम डिएगा अजिसान में मनने जाता है ये जान के जान में तो चलिए अगले खड़क्शिंद की बढ़ता है देखते हैं सिंध में पहला डाक टिकट कब जारी किया गया था सिंध में पहला डाक टिकट कब जारी किया गया था सिंध में पहला डाक टिकट कब जारी किया गया था जिसका उत्तर है सिंध में पहला डाक टिकट एक जुलाई 1820 में जारी किया गया था सिंध में जारी किये गए डाक टि नाम किया रखे गया था सिंगडार्क तो चलिए आप धे थान रख़ेगा सिंध डा अब वाड़ते हैं ऑगले क्शेंट की ओर दीखते हैं आप हमारा ओले किशन क्या है हरी और अखरी पिंस्टीन होगा तो दोत्वेस्ट है मेरी की सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूले तो प्लीज लाइक करें और सेर करें और जितना हो सके कमेंट करें जितना से जितना पेस्बूक और बाटसअप ग्रूप में सेर करना ना भूले चलिए अगले क्यूशन की उड़ बढ़ते हैं सतियो आज का हमारा दसमा और अखरी क्यूशन मक्का में सुरंग से जा रहे भक्तों में भगदर कम मची थी जिसका उत्तर है मक्का में सुरंग से जा रहे भक्तों में भगदर 2 जुलाई 990 में मची थी इस हादशे में करीबर 14 लोगों की जान चली गई थी प्रतिवर्स दुनिया भर में 20 लाग से ज़्यादा लोग हज यात्रा करते हैं हज में पूरुस दो तुकड़े उबाला बिना सिलाई का सफेद चोंगा पहनते हैं महिलाई सफेद रंग के खुले कपड़े पहनती हैं जिसमें उनके हाथ और चेहरा खुले रहते हैं करूंगा और मैं आसा करूंगा कि आप लोग अगला वीडियो आने तक इनतिजार करें और मैं इसी तरह से करेंट अफेयर्स और जीके और मत्रदेश जीके एवां आगे चलके मैं के वीडियो भी डालूंगा तो आपसे रिक्वेस्ट है मेरी कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो आप लोग उसका नुटिकेशन प्राप्त हो जाए तो चलिए आज का वीडियो मैं समाप्त करता हूं धन्नवाद आप सभी का वीडियो देखे दनाओ